नमस्कार दोस्तों, आपने घरों के ऊपर कौवों को बैठते या दाना चुगते हुए तो अक्सर देखा होगा। कई लोगों को समझ नहीं आता कि इन कौवों का घर की मुंडेर पर आना या रास्ते में दिखना शुभ होता है या अशुभ। आज हम आपको कौवों के दिखने और इसका शुभाशुभ होने का पूरा रहस्य बताते हैं, जिसे जानने के बाद आपकी कौवों के बारे में राय पूरी तरह बदल जाएगी। शकुन शास्त्र के मुताबिक घर की मुंडेर या छत पर कौवों का आना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि प्रकृति ने कौवों को भविष्य देखने की अद्भुत शक्ति दे रखी है, इसलिए वह आने वाले वक्त का पहले से ही अनुमान लगा लेता है और आपको उसके बारे में सचेत करने के लिए घर की मुंडेर पर पहुंचता है। आइए जानते हैं कि वे संकेत क्या होते हैं। एक, कौवे का पानी पीते दिखना होता है शुभ। शकुन शास्त्र के अनुसार अगर आपको कौवा किसी बर्तन में पानी पीते हुए दिख जाए तो उसे बहुत शुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आपको निकट भविष्य में धन लाभ होने जा रहा है या फिर किसी कार्य में बड़ी सफलता मिलने जा रही है। अगर घर के अहाते में रखे किसी भी पानी से भरे पात्र पर कौवा आकर बैठता है तो यह धन लाभ का संकेत देता है। यह बताता है कि निकट भविष्य में आपको आय के नए स्रोत मिल सकते हैं। यह परिवार में समृद्धि आने का संकेत भी देता है। अगर आप घर की छत में या बालकनी में पानी रखते हैं और कौवा आकर यह पानी पी ले तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द ही मालामाल होने वाले हैं। वैसे गर्मियों के मौसम में आपको पक्षियों के लिए छत या खुले हिस्से में पानी जरूर रखना चाहिए। ऐसा करना बहुत ही पुण्य का काम होता है। दो, छत पर कौवों का लड़ना खतरे का संकेत। कई बार आपने घरों की छत पर कौवों का झुंड आकर शोर करने या आपस में लड़ने का दृश्य देखा होगा। शकुन शास्त्र के मुताबिक ऐसा करना अशुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि उस घर के मालिक पर जल्द ही संकट आने वाला है। वह व्यक्ति या तो आर्थिक संकट में डूबने वाला है या फिर घर में कलह शुरू होने वाली है। माना जाता है कि अगर कौए का झुंड आकर आपके घर पर बैठता है और आपस में लड़ने लगे तो समझिएगा कि घर के मालिक पर विपत्ति आने वाली है। तीन, कौवे के मुंह में रोटी दिखना होता है अच्छा। अगर आपको कोई कौवा मुंह में खाने की चीज या रोटी का टुकड़ा लेकर बैठा या उड़ता नजर आए तो इसे भी अच्छा माना जाता है।
शकुन शास्त्र के मुताबिक कौवे का इस अवस्था में दिखना इस बात का संकेत होता है कि आपकी कोई बड़ी इच्छा जल्द ही पूरी होने जा रही है। मुंह में रोटी का टुकड़ा या खाने की कोई भी चीज लिया हुआ कौवा अगर आपकी छत पर या घर के अहाते में बैठे तो समझें कि जल्दी ही बड़ी मनोकामना पूर्ण होने वाली है। चार घर के दरवाजे पर कौवा काव काव करे। अगर कौवा घर के मेन गेट पर आकर कांव कांव करे तो यह इस बात का संकेत होता है कि आपके घर कोई मेहमान आने वाला है, जिसकी सूचना कौवा आप तक पहुंचा रहा है। यह आपको घर में मां लक्ष्मी यानी धन के आगमन का भी प्रतीक होता है। कौवा की इन हरकतों से आप जान जाते हैं कि निकट भविष्य में क्या होने जा रहा है। कौवा अगर शांत स्वर में बोले तो माना जाता है कि पार्टनर के साथ संबंधों में मधुरता आती है। वहीं अगर यह सिर ऊपर करके कर्कश स्वर में लगातार आवाज निकाले तो यह आने वाली मुसीबत का संकेत है। पाँच यात्रा पर निकलते समय घर में कौवे का आना। यदि आप किसी बड़ी यात्रा पर जाने वाले हैं और आपके घर में कौवा आकर जोर से बोले, इसका मतलब यह है कि आपकी यात्रा सफल होने वाली है। दरअसल ये इस बात का संकेत है कि आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव आने वाला है जो आपके लिए शुभ होगा। यदि कौवा यात्रा पर जाने वाले व्यक्ति के मुंह की तरफ बोले तो आपकी किसी अभिन्न मित्र से भेंट होने वाली है। यदि कोई किसी नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहा है और घर से निकलते समय कौवा बोलकर पश्चिम दिशा की ओर उड़ जाए तो कार्य में निश्चित ही सफलता मिलेगी। छह जोड़े में कौए का आना। अगर घर में जोड़े में कौआ आकर बैठे और बोले तो समझ लीजिए कि आपके घर में या किसी करीबी के घर में जल्द ही शहनाइयां बजने वाली हैं। यह इस बात को दिखाता है कि जल्द ही कोई शादी होने वाली है। यदि शादी न भी हो तब भी यह पति पत्नी के लिए शुभ संकेत है। सात प्रातःकाल उत्तर या पूर्व दिशा में कौए का बोलना। यदि आपके घर में सुबह सुबह ही उत्तर या पूर्व दिशा में कौआ बोलता है तो यह इस बात का संकेत है कि आपके घर में किसी अतिथि का आगमन होने वाला है। यह आपके लिए शुभ संकेत है क्योंकि आपकी मुलाकात किसी अभिन्न मित्र से हो सकती है जो आपके बिगड़े हुए काम बनाने में मदद करेगा। इस प्रकार आपके घर में कौए का आना और बोलना आपके जीवन के लिए मिले-जुले प्रभाव लाता है। वैसे यह एक सामान्य ज्योतिष अनुमान है जो समय के साथ बदलना संभव है। यदि कौआ दक्षिण दिशा की ओर देखकर कांव कांव करें तो इसे अशुभ समझा जाता है। इससे परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्यु की ओर संकेत करती है। परिवार के किसी सदस्य को कोई गंभीर बीमारी या दुर्घटना होने का भी यह संकेत मानी जाती है। घर में कौआ का दक्षिण दिशा की ओर आकर बोलना एक अशुभ संकेत होता है। ये इस बात का संकेत है कि आपके पितर आपसे नाराज हैं और आपके घर में पितृ दोष है। ऐसा कोई भी संकेत मिलने पर आपको घर से पितृ दोष दूर करने के उपाय करने चाहिए। आठ, झुंड में कौए का आना। अगर आपके घर में कई कौए झुंड में इकट्ठा हो जाएँ और तेजी से बोलें तो आपको सतर्क होने की आवश्यकता है। दरअसल ये कौए किसी अनहोनी का संकेत देते हैं। ये इस बात का संकेत भी हो सकता है कि आपके परिवार पर कोई बड़ा संकट या कोई बड़ी बीमारी आने वाली है। खास तौर पर इस तरह के संकेत घर के मुखिया के लिए अच्छे नहीं होते हैं। नौ, कौए का शरीर पर बैठना। अगर कभी अनायास ही आपके शरीर पर कौआ आकर बैठ जाए तो यह एक बड़ा अपशकुन हो सकता है। यह इस बात का संकेत देता है कि आपको मानसिक तनाव मिलने वाले हैं, आपके करियर में असफलता मिल सकती है और कोई बड़ी बीमारी आ सकती है। दस, कौए का सिर पर बैठना। कौए का सिर पर बैठना अपशगुन के रूप में देखा जाता है। माना जाता है कि यदि कौआ किसी व्यक्ति के सिर पर आकर बैठ जाता है तो इससे घर में धन की कमी होने वाली है या उसके सम्मान और प्रतिष्ठा में कमी आने वाली है। ग्यारह, कौए का अंडा। अगर आपके घर में कभी कौए का अंडा मिले तो यह आपके लिए एक अत्यंत शुभ संकेत है। दरअसल कौए का अंडा इस बात को दिखाता है कि आपके घर में कोई बड़ी खुशखबरी आने वाली है। अगर आप संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं और ऐसा कोई भी संकेत आपको मिलता है तो समझ लीजिए कि बहुत जल्द ही आपके घर में किलकारियां गूंजने वाली है। बारह, किसी विशेष दिन कौवे का आना। कौवे का आना विशेष रूप से किसी त्योहार या विशेष दिन पर हो तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। जैसे कि श्राद्ध के दौरान कौवे का आना या किसी धार्मिक अनुष्ठान के समय कौवे का दर्शन करना पितरों की कृपा का संकेत होता है। इसे शुभ मानकर घर के लोगों को विशेष ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। दी जाती है। तेरह, स्वास्थ्य संबंधी संकेत। कई बार माना जाता है कि कौवे का घर के आसपास आना या किसी व्यक्ति विशेष के पास मंडराना स्वास्थ्य संबंधी संकेत दे सकता है। यदि कोई बीमार व्यक्ति घर में हो और कौआ उसके पास आकर बार-बार बोलता है तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि उस व्यक्ति का स्वास्थ्य जल्द ही सुधरने वाला है। यह शुभ संकेत माना जाता है और परिवार के लोग इसे सकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं। चौदह, समय का संकेत। कौवे का आना कभी-कभी समय का भी संकेत माना जाता है। पुराने समय में लोग कौवे की गतिविधियों को देखकर समय का अनुमान लगाते थे। अगर कौआ सुबह-सुबह आता है और अपनी ध्वनि से वातावरण को भर देता है तो यह दिन के शुभ आरंभ का संकेत माना जाता है। वहीं कौवे का शाम के समय आना घर की शांति और सुरक्षा का प्रतीक हो सकता है। पंद्रह, उदास अवस्था में दिखाई बैठना। अगर कौआ घर के आंगन या छत पर उदास बैठा हो तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि घर में पारिवारिक विवाद या कलह होने वाली है। यह भविष्यवाणी करता है कि घर के सदस्यों के बीच तनाव बढ़ सकता है और इस समय विशेष धैर्य और समझदारी से काम लेने की जरूरत होती है। अगर कौआ उदास या शांत मुद्रा में बैठा हो तो इसे सावधान करने वाला संकेत भी माना जा सकता है। यह इस बात का सूचक हो सकता है कि आने वाले समय में कोई अप्रिय घटना घट सकती है। कई बार यह संकेत किसी स्वास्थ्य संबंधी समस्या, आर्थिक नुकसान या घर में होने वाली किसी विपदा की ओर इशारा करता है। ऐसे में घर के सभी सदस्यों को सतर्क रहने और कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले सावधानी बरतने की आवश्यकता हो सकती है। सोलह, लाल रंग की वस्तु डाल दे। यदि कोई कौआ सुबह सुबह व्यक्ति के आगे आकर लाल रंग की वस्तु डाल दे तो ये तक कहा जाता है कि आपको जेल होगी। सत्रह, छत पर कौवे आने पर जरूर करें यह काम। घर पर कौआ आना कई बार आपके पूर्वज भी हो सकते हैं, इसीलिए कौवा आपकी छत पर आए तो उनके लिए एक कटोरी में दाना या पानी जरूर रखें या कुछ खाने की चीज जैसे रोटी वगैरह थोड़े मात्रा में ही जरूर रखा करें। इससे आपके पूर्वज प्रसन्न रहेंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।